अगर आप भी लेना चाहते हैं देश-दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को साथ ही नीचे दिये बेल आइकन को जरूर दबाए ताकि हर अपडेट आप तक पहुँच सके नविश्का प्रणा सक्षिनुस नेटवर कर आप सब्सक्राइब का स्वागत है इस वक की सबसे बड़ी ख़बर आ रही है कि दिल्ली के मुख्यमंतरी अर्विन के जरेवाल ने अलान किया है कि कल यानि सोमार से दिल्ली के सभी वाडर सब के लिए खुल जाएंगे लेकिन उ अब हमने के लिए अगर आपने के लिए खुल दिया तो वह जो बैड है वो तीन दिन के अंदर भर जाएंगे और इसके लावा एक डॉक्टर का पैनल भी गटित किया गया था जिसने अपनी सिफारिशें दिल्ली सरकार को साथ में यहीं कहा है कि दिल्ली के जो अस्पताल ह रहा है इसके लिएम उसमें सभी का इलाच हो पाएगा और खास बात यह है कि दिली में कल से जो है या धर्मी किस्था लोग रहे हैं वो खुल जाएंगे आए आपको लिए चलते हैं सीधे मुख्यमक्त्री अरबीन केजिवाल कि प्रस कॉफरेंश दिखाते हैं रिच्टीवा मॉल्स खोले जाएंगे और धार्मिक स्थान खोले जाएंगे दिली सरकार भी उन्हीं केंदर सरकार के उन्हीं आदेशों के मताबिक कल से दिली में रेस्टराँ, मॉल्स और धार्मिक स्थान खोलने जा रही है लेकिन जब ये खोले जाएंगे तो वहाँ पर सोशल डिस्टेंसिंग के क्या-क्या स्टेप्स उठाने होंगे, मास्क पहनना होगा जितने भी एहतियात बरफने के लिए केंदर सरकार की एक्सपर्ट्स ने, केंदर सरकार ने जो आदेश दिया है पारे स्टेप्स को दिल्ली सरकार लागू करने जा रही है और वो ओर्डर अभी थोड़े देर के बाद लागू हो जाएंगे लेकिन दिल्ली में होटेल्स और बैंकेट हॉल्स को अभी नहीं खोला जा रहा है क्योंकि दिल्ली में बढ़ते हुए कोरोना के केसिस को ध्यान में रखते हुए आने वाले समय में हो सकता है हमें कई होटेल्स और बैंकेट हॉल्स को हॉस्पिटल्स के साथ अटैच करके उनको हॉस्पिटल्स में कनवर्ट करना पड़े इसके मद्य नजर अभी होटेल्स और बैंकेट हॉल्स को नहीं खोला जा रहा है धीरे धीरे हम सब लोगों ने मिलके अपनी अर्थे वस्था तो खोल ली बहुत सारी धील दे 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 लोकडाउन के अंदर लेकिन लॉकडाउन में धील देने का ये मतलब नहीं है कि करोना खतम हो गया करोना भी बड़ी तेजी से बढ़ रहा है इसलिए मेरी आप सब लोगों से हाथ जोड़ के बिंती है कि जो भी एहतियात बरतने के लिए तीन चीज़े बार बार कही जा रही है सोशल डिस्टेंसिंग बरते हैं मास्क पहने मैं देखता हूँ कि कई लोग घर के बाहर निकल रहे हैं बिना मास्क पहने हुए मास्क पहन के आप किसी पर एहसान नहीं कर रहे हैं मास्क पहन के आप अपने उपर एहसान कर रहे हैं अगर आप एहतियात बरतेंगे तो आप करोना से बच सकते हैं सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क और बार बार हाथ को धोना ये तीन चीजे अपने को अच्छे से करनी है लेकिन मेरी सबसे ज़्यादा बड़ी बिंती बुजर्गों से है सभी बुजर्गों से मेरी हाथ जोड़ के बिंती है आप ये मानके चले कि आपके लिए लॉकडाउन खतम हुआ अभी भी आपके लिए लॉकडाउन है और आपके लिए तो और ज़्यादा लॉकडाउन है सकती से लॉकडाउन करना है, मान लीजे आपके घर में आपके बच्चे हैं, थोड़े दिन के लिए बच्चों से इंटरेक्ट करना बंद कर दीजे अपने घर के अन्य सदस्यों से इंटरेक्ट करना बंद कर दीजे एक ही कमरे में रहिए अगर ज़रूर तो एक बर ही बाहर राउंड लगा आईए लेकिन किसी के साथ भी इंटरेक्ट मत कीजिए किसी भी तरह से बजर्ग सबसे ज़्यादा जितनी मौते हो रही है उनमें सबसे ज़्यादा बजर्ग है तो मेरी आपसे जो बजर्ग हैं और जिनको को मॉर्बिडिटी जो कहते हैं ज howगा है या दाइबेटी त्ल काम bon Как इन्होंको ज़्यात बरतने की जरूरत है पिछले हफ़े मैंने अब सब लोगों से करो पिजले चीज है कल से और दिल्ली के एस्पतालों में इलाज कराएंगे, उससे दिल्ली के एस्पताल अभी जो कुरोना का इलाज कर रहे हैं, क्या उसको बर्दाश्त कर पाएंगे, क्या उस बर्डन को बर्दाश्त कर पाएंगे, इस वज़े से बॉर्डर्स को सील किया गया था, कल से दिल्ली के को खोला जा रहा है साथ ही अभी कैबिनेट की मीटिंग ही और ये निरने लिया जा गया है कि पिछले हकते हमने दिली के लोगों से पूछा था हमने दिली के लोगों के सामने ये प्रश्न रखा था हमने दिली के लोगों से ये पूछा था कि अभी तक कोरोना होने तक मार्च के महीने तक दिल्ली के सारे अस्वताल पूरे देश के लोगों के लिए खुले रहते थे दिल्ली के लोगों ने कभी अपनी देश के लोगों का इलाज करने से मना नहीं किया किसी भी वक्त हमारे दिल्ली के सारे अस्वतालों में लगबग 60-70% मरीज दिल्ली के बहर से देश और उसके इंतिजाम करने के लिए दिली सरकार आपकी सरकार बेड्स का इंतिजाम कर रही है चारो तरफ अस्पतालों में बेड्स का इंतिजाम कर रही है ऐसी स्थिती में अगर हमने दिली के अस्पताल पूरे देश के लोगों के लिए खोल दिये तो दिली के लोगों को जब सुझाव भीजे और 90 प्रतिशक से ज्यादा लोगों का यही कहना था कि करोना करोना तक जब तक करोना है दिल्ली में तब तक दिल्ली के अस्पताल केवल दिल्ली वालों के लिए रिजर्व होने चाहिए उसके बाद हम लोगों ने पांच डॉक्टर्स की कमिटी बड़े-ब दोक्टर्स थे, डॉक्तर महेश वर्मा, वाइस चांशलर है आई-पे नुवस्टी के डॉक्तर सुनिल कुमार, मेडिकल डेरेक्टर है जी टीवी होस्पिटीर के डॉक्तर अरुन गृपता, ये प्रेजिडेंट है देली मेडिकल कांसिल के डॉक्टर आर्के गुप्ता ये एक्स प्रेजिडेंट है डेली मेडिकल एसोसियेशन के डॉक्टर संदीब बुद्धी राजा ये ग्रुप मेडिकल डिरेक्टर है मैक्स हेल्थ केर के इन पांच लोगों की कमिटी ने विचार विमर्श करके और दिल्ली की जो मेडिकल इंफरसेक्चर है हेल्थ इंफरसेक्चर है उस पे नजर डालके उसको सारे को एसेस करके उन्होंने अपनी रिपोर्ट दिया और रिपोर्ट में और बहुत सारी चीज 210 हैं लेकिन उनका यह कहना है कि अगर दिल्ली के दिल्ली में इस वक्त कोरोना की केसिस बहुत जादा बढ़ रहे हैं और जून के अंत तक दिल्ली को लगबक 15,000 बेड्स की जरूरत होगी यह कहां से आएंगे तो इसलिए उनका यह सुझाव है कि दिल्ली के सारे अस्पताल के अगल दिल्ली के लोगों के लिए कुछ महीनों के लिए होने चाहिए और दिल्ली के अस्पतालों को पूरे देश के लोगों के लिए फिलहाल नहीं खोलना चाहिए उन्होंने यह कहा है कि अगर सब के लिए खोल दिया तो तीन दिन के अंदर आज जो 9,000 बेड दिल्ली सरक कोविड के पेशेंट्स के लिए रखे हैं यह मत्रतीन दिन के अंदर भर जाएंगे इन सारी चीजों पर आज कैबिनेट ने गौर किया भी थोड़ी देर पहले हमारी कैबिनेट की मीटिंग थी और कैबिनेट ने गौर करके यह निरने लिया है कि हमें एक संतुलन बनाने की जरूरत है दिल्ली सरकार में दस हजार बैड है केंदर सरकार में भी दस हजार बैड है तो एक तरफ कल से हम बौर्डर्स खोल देते हैं बौर्डर्स को खोलने के बाद दिल्ली सरकार के जो अस्पताल हैं वो अस्पताल केवल दिल्ली के लोगों के लिए रिजर्व होने च इलाज करा सके उसके उपर दिल्ली सरकार कोई आदेशनी पारित कर रहे उसके उपर कोई तो जो जैसे आज विवस्था है कि केंदर सरकार के अस्पतालों में कोई भी जाके इलाज कराता है केंदर सरकार के अस्पताल सब के लिए खुले रहेंगे प्राइवेट अस्पताल के किवल दिल्ली वालों के लिए रिजर्व रहेंगे कोरोना कोरोना तक लेकिन कुछ प्राइवेट अस्पताल ऐसे हैं जो स्पेशल किसम की सरजरी करते हैं जो सरजरी बाकी देश भर में अविलेबल नहीं है और लोगों को अपनी जान बचाने के लिए दिल्ली आना पड़ता जैसे ओंकोलोजी सरजरी हैं ट्रांस्प्लांटेशन हैं नियूरो सरजरी हैं इस किसम की कुछ सरजरी जो कुछ चंद अस्पताल करते हैं उन सरजरी के लिए देश भर से लोग अगर दिल्ली आके अपनी सरजरी करवाते हैं वो पूरे देश के लोगों के लिए खुला रह उनके हितों की भी रच्छा